Hello everyone, welcome to my channel All About Biology and this is Jyoti Verma. Today we will discuss about family Cruciferae, जिसे हम Brassicaceae के नाम से भी जानते हैं, जिसे हम Mustard family के नाम से भी जानते हैं। सो, अगर हम इसके क्लासिफिकेशन की बात करें Bentham and Hooker system of classification के अकॉर्डिंग, तो ये आता है sub kingdom Phanerogams, class Dicotyledons, sub class Polypetalae, series Thalamiflorae and order Parietales. Family हमारी ये Cruciferae है। अब बात करते हैं डिस्ट्रीब्यूशन की। ज़्यादातर मेंबर्स जो Family cruciferae के हैं वो कॉस्मोपॉलिटन इन डिस्ट्रीब्यूशन है, यानी कि वे हर जगह पाए जाते हैं मोस्टली। लेकिन ज़्यादातर जो मेंबर्स हैं वो आपको नॉर्थ टेम्परेट रीजन्स में देखने को मिलेंगे। इस फैमिली में ज़्यादातर इम्पॉर्टेंट वेजिटेबल क्रॉप्स आती हैं और बहुत सारे गार्डन फ्लावर और वाइल्ड फ्लावर्स इस फैमिली में इंक्लूडेड हैं। जैसे कि कुछ इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल इस फैमिली के हैं Brassica campestris, Brassica nigra जिसे हम काली राई भी कहते हैं, Raphanus sativus जिसे हम रेडिश या मूली कहते हैं, Iberis amara जिसे हम कैंडी टफ्ट कहते हैं। अब हम बात करते हैं इसके हैबिट की। तो ज़्यादातर प्लांट्स जो Family cruciferae के हैं वो एनुअल, बाइनियल या फिर पेरिनियल हर्ब्स के फॉर्म में है। तो यहाँ पर तीन टर्म यूज हुए हैं। एनुअल वो प्लांट्स होते हैं जो अपनी लाइफ साइकिल एक सिंगल सीजन में कंप्लीट करते हैं। बाइनियल वो प्लांट्स होते हैं जो अपनी लाइफ साइकिल दो साल में कंप्लीट करते हैं, और पेरिनियल वो प्लांट्स होते हैं जो साल दर साल ग्रो करते रहते हैं। सो, यहाँ पर अगर हम एग्जाम्पल्स देखें तो ब्रासिका की कुछ स्पीशीज़ हैं, उनमें आपको तीनों टाइप के हैबिट देखने को मिलेंगे, एनुअल, बाइनियल और पेरिनियल हर्ब्स। Raphanus यानी कि रेडिश में आपको एनुअल या फिर बाइनियल हैबिट देखने को मिलेगा और टर्निप में आपको बाइनियल हैबिट देखने को मिलेगा। अब हम बात करते हैं रूट की। तो रूट यहाँ पर आपको टैप रूट सिस्टम देखने को मिलेगा। टैप रूट वो प्राइमरी रूट होती है जो कि एम्ब्रियो के रेडिकल पार्ट से डेवलप होती है। यहाँ पर आपको टैप रूट ब्रांच्ड कंडीशन में देखने को मिलेगी। मॉडिफिकेशंस यहाँ पर आपको टैप रूट के देखने को मिलेंगे। सो, यहाँ पर अगर आप देखें तो फ्यूजीफॉर्म रूट आपको देखने को मिलेगी Raphanus sativus यानी कि रेडिश में, और नैपीफॉर्म रूट आपको देखने को मिलेगी Brassica rapa यानी कि टर्निप में। अब बात कर लेते हैं हम स्टेम की। तो स्टेम ज़्यादातर केसेस में हर्बेशियस है, but Brassica oleracea variety colorata जिसे हम नोल खोल भी कहते हैं, इस केस में स्टेम कॉर्म लाइक स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन करती है जो कि एक बहुत ज़्यादा थिक स्ट्रक्चर होता है। सो Raphanus sativus के केस में जो स्टेम है वो बहुत ही ज़्यादा आपको कंडेंस्ड फॉर्म में देखने को मिलेगी। अब बात करते हैं हम लीव्स की। सो लीव्स यहाँ पर Family Brassicaceae के केस में सिंपल, अल्टरनेट, एक्स स्टिप्यूलेट है, यहाँ पर स्टिप्यूल्स आपको देखने को नहीं मिलेंगे। और जो लीव्स होंगी उन पे आपको सिंपल या फिर ब्रांच्ड हेयर्स दिखाई देंगे। यहाँ पर जो लीव्स हैं वो रेडिकल सिचुएशन में या कॉलाइन सिचुएशन में आपको दिखाई देगी। रेडिकल का मतलब यहाँ पर ये है जब लीव्स अंडरग्राउंड स्टेम पे ग्रो करती हैं, जो कि बहुत ज़्यादा रिड्यूस्ड होता है, when leaves are born on a reduced underground stem, so उस कंडीशन को हम रेडिकल कहते हैं। इसके अलावा कॉलाइन, जब लीव्स मेन स्टेम पे ग्रो करती है तब उस कंडीशन को हम बोलते हैं कॉलाइन। इसके अलावा सब सेसाइल यानी लीव्स जो अटैच्ड होंगी स्टेम से उसमें पीटीओल होगा वो बहुत ज़्यादा छोटा होगा या फिर पीटीओल होगा ही नहीं। लीफ का शेप यहाँ पर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Brassicaceae में जो लीफ का शेप होगा वो Lyrate शेप की लीव्स होंगी, बहुत ज़्यादा कैरेक्टरिस्टिक फीचर है ये। Lyrate शेप की लीव्स में आपको एक इनलार्ज्ड टर्मिनल लोब दिखाई देगा और बाकी के नीचे जो लोब्स होंगे वो स्मॉलर लोब्स होंगे। सो Lyrate जो शेप है लीव्स का वो यहाँ पर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो इन्फ्लोरोसेंस की अगर हम बात करें तो इन्फ्लोरोसेंस यहाँ पर रेसमोज इन्फ्लोरोसेंस है, जिसमें कि क्या होता है इन्फ्लोरोसेंस एक्सिस ग्रो करती चली जाती है और उसमें आपको लैटरल ब्रांचिंग और एक्सिलरी ब्रांचिंग देखने को मिलेगी। इसके अलावा बहुत कम केसेस में आपको Raceme इन्फ्लोरोसेंस भी देखने को मिल सकता है। Raceme इन्फ्लोरोसेंस रेसमोज का ही एक टाइप है जिसमें कि फ्लावर्स एक्रोपीटल सक्सेशन में अरेंज्ड होते हैं। एक्रोपीटल सक्सेशन क्या होता है, जिसमें जो यंगर फ्लावर्स होते हैं, नए फ्लावर्स होते हैं, वो आपको टिप पे दिखाई देंगे और जो ओल्डर फ्लावर्स होंगे वो थोड़े बड़े होंगे साइज में और वो आपको बेस पे दिखाई देंगे। इसके अलावा आपको कॉरिम्ब इन्फ्लोरेसेंस भी देखने को मिलेगा जो कि आपको कैंडी टफ्ट यानी कि Iberis amara में देखने को मिलेगा, ये याद रखिएगा। कॉरिम्ब इन्फ्लोरेसेंस में क्या होता है, जो पेडिसेल होते हैं फ्लावर्स के वो बड़े हो जाते हैं, जिसकी वजह से जो सारे फ्लावर्स होंगे, चाहे वो ओल्ड हो चाहे वो न्यू फ्लावर हो, सब आपको एक लेवल पे दिखाई देगा कॉरिम्ब इन्फ्लोरेसेंस के केस में। ये भी Raceme इन्फ्लोरेसेंस का एक टाइप है। इसके अलावा यहाँ पर ब्रैक्ट्स और ब्रैक्टियोल्स एब्सेंट है, रेयर केसेस में आपको देखने को मिल सकते हैं ब्रैक्ट्स और ब्रैक्टियोल्स। फ्लावर की अगर हम बात करें तो फ्लावर यहाँ पर मोस्टली ई ब्रैक्टिएट है, पेडिसिलेट है, एक्टिनोमॉर्फिक है, यानी कि जब भी आप फ्लावर को कट करेंगे सारे एंगल से आप इक्वल पार्ट्स में उसको डिवाइड कर सकते हैं। हर्माफ्रोडाइट है यानी कि बाइसेक्सुअल है, कंप्लीट है, क्रूसीफॉर्म है एंड हाइपोगाइनस है, यानी कि सुपीरियर ओवरी यहाँ पर प्रेजेंट होगी। अब बात करते हैं कैलिक्स की। कैलिक्स यहाँ पर पॉलीसेपलस कंडीशन में, यानी कि जो सेपल्स हैं वो फ्री हैं। पॉलीसेपलस कंडीशन का मतलब होता है फ्री सेपल्स। यहाँ पर आपको फोर सेपल्स देखने को मिलेंगे जो कि दो वर्ल में अरेंज होंगे, टू टू के दो वर्ल में अरेंज होंगे, यानी दो जो होंगे वो बाहर होंगे और बाकी के दो अंदर की तरफ होंगे। तो कैलेक्स यहाँ पर आपको दो वर्ल्स में अरेंज्ड दिखाई देगा। अब हम बात करते हैं कोरोला की। सो कोरोला आपको यहाँ पर पॉलीपेटलस सिचुएशन में दिखाई देगा। पॉलीपेटलस कंडीशन क्या होती है, जिसमें कि पेटल्स फ्री होते हैं, पेटल्स फ्यूज्ड नहीं होते हैं। और यहाँ पर बहुत ज़्यादा कैरेक्टरिस्टिक फीचर है Brassicaceae या Cruciferae फैमिली का। यहाँ पर Cruciform corolla आपको देखने को मिलेगा जिसमें कि फोर पेटल्स प्रेजेंट होंगे जो कि एक वर्ल में अरेंज होते हैं और ये कोरोला सेपल से अल्टरनेट पोजिशन में प्रेजेंट होंगे। अब बात करते हैं हम एक्सेप्शन की। जैसा कि हमने अभी कहा कि फ्लावर एक्टिनोमॉर्फिक होता है, लेकिन आपको Iberis amara यानी कि कैंडी टफ्ट के केस में जो फ्लावर्स दिखाई देंगे वो जाइगोमॉर्फिक फ्लावर्स आपको दिखाई देंगे। क्यों? क्योंकि जो दो आउटर पेटल्स होते हैं Iberis amara या कैंडी टफ्ट के केस में वो बड़े हो जाते हैं, तो इस वजह से फ्लावर यहाँ पर जाइगोमॉर्फिक फ्लावर आपको Iberis amara के केस में देखने को मिलेगा। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब हम बात करते हैं एंड्रोशियम की। सो एंड्रोशियम के केस में यहाँ पर आपको सिक्स स्टेमन्स देखने को मिलेंगे जो कि दो वर्ल्स में अरेंज होंगे। सिक्स स्टेमन्स जो कि दो वर्ल्स में अरेंज होंगे। दो बाहर की तरफ जो स्टेमन्स होंगे वो छोटे होंगे और जो बाकी के चार स्टेमन्स होंगे वो अंदर की तरफ होंगे, बट वो लंबे होंगे। सो इस सिचुएशन को हम बोलते हैं Tetradynamous condition, जो कि Cruciferae का कैरेक्टरिस्टिक फीचर है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, आपको याद रखना चाहिए कि यहाँ पर आपको सिक्स स्टेमन्स दिखाई देंगे, दो वर्ल्स में अरेंज होंगे, बाहर के दो स्टेमन्स जो होंगे वो शॉर्ट होंगे और अंदर के जो चार स्टेमन्स होंगे वो लॉन्ग होंगे। और इसके अलावा nectaries are developed as small green glands on the base of two short stamens. आपको कुछ केसेस में जो स्टेमन्स हैं, जो टू शॉर्ट स्टेमन्स हैं, उनके केस में आपको नेक्टरीज भी देखने को मिल सकती है, वहाँ पर बेस पर देखने को मिल सकती है कुछ केसेस में। अब हम बात करते हैं गाइनोशियम की। सो यहाँ पर आपको बाई कार्पेलरी सिचुएशंस देखने को मिलेंगी क्योंकि यहाँ पर दो कार्पल्स प्रेजेंट होती हैं। क्योंकि यहाँ पर दो कार्पल प्रेजेंट है इसलिए वो दोनों फ्यूज्ड भी होंगी, इसलिए यहाँ पर सिनकार्पस टर्म यूज़ किया गया है। सिनकार्पस मतलब फ्यूज्ड कार्पल्स। जब भी एक सिंगल कार्पल प्रेजेंट होगा तो वहाँ पर एपोकार्पस कंडीशन होगी। इसके अलावा दो या दो से ज़्यादा कार्पल्स प्रेजेंट होंगे तो वहाँ पर मोस्टली सिनकार्पस कंडीशन देखने को मिलती है। ओवरी यहाँ पर सुपीरियर है, यूनिलोकुलर है, but it becomes bilocular due to the formation of a false septum which is called as replum. So ये भी कैरेक्टरिस्टिक फीचर है Family cruciferae का कि आपको यहाँ पर एक फॉल्स सेप्टम देखने को मिलेगा जिसका नाम है Replum. और यहाँ पर जो प्लेसेंटेशन होता है वो पैराइटल प्लेसेंटेशन होता है, इसी वजह से जो ये Replum या फिर फॉल्स सेप्टम बना है ये पैराइटल प्लेसेंटा के इनग्रोथ की वजह से हुआ, यानी पैराइटल प्लेसेंटा के इनग्रोथ के कारण यहाँ पर फॉल्स सेप्टम या Replum का फॉर्मेशन हुआ है। स्टाइल की अगर हम बात करें तो यहाँ पर स्टाइल शॉर्ट है, स्टिग्मा आपको टू लोब्ड स्टिग्मा दिखाई देगी जिसमें कि दो लोब्स होंगे। फ्रूट की अगर हम बात करें तो यहाँ पर कैरेक्टरिस्टिक फ्रूट है सिलिकुआ या सिलिकुला। इसके अलावा आपको Raphanus sativus में लोमेंटम फ्रूट देखने को मिलेगा। पॉलिनेशन यहाँ पर इंटमोफिलस है, यानी कि इंसेक्ट्स के थ्रू यहाँ पर पॉलिनेशन होता है। अब हम बात करते हैं इसके फ्लोरल फार्मूला की। सो, अगर हम बात करें Cruciferae या Brassicaceae के फ्लोरल फार्मूला की, सो, जैसा कि हमने आपको बताया कि यहाँ पर ई ब्रैक्टिएट या ई ब्रैक्टियुलेट सिचुएशन प्रेजेंट होंगी। इसके अलावा एक्टिनोमॉर्फिक सिचुएशन है, हर्माफ्रोडाइट यानी कि बाइसेक्सुअल सिचुएशन है, यानी कि जो एंड्रोशियम और गाइनोशियम है वो आपको सेम फ्लावर में देखने को मिलेगा। कैलेक्स यहाँ पर टू प्लस टू के अरेंजमेंट में, यानी कि दो सेपल्स बाहर होंगे, दो सेपल्स अंदर की तरफ होंगे। इसके अलावा कोरोला यहाँ पर फोर हैं, चारों एक ही वर्ल में अरेंज होंगे। एंड्रोशियम बहुत ज़्यादा कैरेक्टरिस्टिक फीचर है, यहाँ पर सिक्स स्टेमन्स होंगे जिसमें से दो स्टेमन जो होंगे वो बाहर की तरफ होंगे और छोटे होंगे। इसके अलावा जो चार स्टेमन होंगे वो सेंटर में होंगे और बड़े होंगे, लंबे होंगे। सो ये कंडीशन जो है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है Cruciferae की, Tetradynamous condition है। इसके अलावा गाइनोशियम की अगर हम बात करें तो बाइकार्पेलरी सिचुएशन है, सिन कार्पस है यानी कि फ्यूज्ड कार्पल्स है और सुपीरियर ओवरी यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। सो ये पूरा ओवरऑल जनरल फ्लोरल फार्मूला है Cruciferae का। सो ये Brassica campestris का फ्लावरिंग ट्विग है। अगर आप इसमें देखें तो कौन-कौन से कैरेक्टरिस्टिक्स आपको देखने में पता चलेंगे, जैसे कि Lyrate लीव्स। ये Lyrate लीव्स है जिसमें जो टर्मिनल लोब होता है वो बड़ा होता है और बाकी लोब्स छोटे होते हैं। इसके अलावा अगर आप फ्लावर का इन्फ्लोरोसेंस यहाँ पर देखें तो आपको Raceme इन्फ्लोरोसेंस यहाँ पर देखने को मिलेगा। एक्रोपीटल सक्सेशन में यहाँ पर फ्लावर्स अरेंज्ड है, यानी कि जो ओल्डर फ्लावर्स हैं वो आपको बेस पे दिखाई दे रहे हैं और जो यंगर फ्लावर्स है, जो छोटे-छोटे फ्लावर्स हैं वो आपको टिप पे दिखाई दे रहे हैं। इसके अलावा अगर हम फ्लावर की बात करें तो फ्लावर में आपको जो सेपल हैं वो फोर सेपल दिखाई देंगे जो कि दो-दो के वर्ल में अरेंज होंगे। पेटल की अगर हम बात करें तो पेटल भी यहाँ पर फोर हैं जो कि एक सिंगल वर्ल में अरेंज होंगे। स्टेमन्स की अगर हम बात करें तो स्टेमन्स यहाँ पर सिक्स होंगे जिसमें से आपको चार बड़े स्टेमन सेंटर की तरफ दिखेंगे और दो छोटे स्टेमन बाहर की तरफ दिखेंगे और इस कंडीशन को हम Tetradynamous condition कहते हैं। ओवरी की अगर हम बात करें तो ओवरी हमारी यूनिलोक्यूलर ओवरी होती है, लेकिन यहाँ पर एक फॉल्स सेप्टम का डेवलपमेंट हो जाता है। ये आप जो ये लाइन देख रहे हैं ये Replum है जिसे हम फॉल्स सेप्टम कहते हैं। और ये कहाँ से बना है? ये जो प्लेसेंटा है ये पैराइटल प्लेसेंटेशन था और ये जो प्लेसेंटा है इसकी इनग्रोथ की वजह से ये फॉल्स सेप्टम बना है, जिसकी वजह से जो ये ओवरी है ये अब बाइलॉक्यूलर हो गई है। यहाँ पर आपको दो लॉक्यूल दिख रहे हैं, एक लॉक्यूल ये और एक लॉक्यूल ये। सो ये बाइलॉक्यूलर ओवरी हो गई है क्योंकि यहाँ पर एक फॉल्स सेप्टम प्रेजेंट है, Replum, जो कि एक कैरेक्टरिस्टिक फीचर है इस फैमिली का। सो, अब हम बात कर लेते हैं इसके एंड्रोशियम की। एंड्रोशियम में देख लीजिए यहाँ पर आपको Tetradynamous condition बहुत अच्छी तरीके से दिखाई दे रही होगी। चार बड़े स्टेमन्स जो कि सेंटर में हैं और दो छोटे स्टेमन्स जो कि बाहर की तरफ है। सो Tetradynamous condition जो कि कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है Family cruciferae का। इसके अलावा हम फ्रूट की अगर बात करें तो फ्रूट यहाँ पर है सिलिक्वा। सो, अब हम बात करते हैं इसके फ्लोरल डायग्राम की। जैसा कि अभी हमने फ्लोरल फॉर्मूले में डिस्कस किया था कि यहाँ पर ब्रैक्ट्स और ब्रैक्टियोल्स एब्सेंट होते हैं। सेपल्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पर फोर सेपल्स होते हैं जो कि टू प्लस टू के अरेंजमेंट में अरेंज्ड होते हैं, यानी कि दो दो के ग्रुप्स में अरेंज होंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर ये दो सेपल बाहर की तरफ हैं और ये दोनों सेपल अंदर की तरफ हैं। सो यहाँ पर टू प्लस टू अरेंजमेंट है सेपल्स के केस में। पेटल्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पर देखिए चार पेटल्स हैं, चारों एक ही वर्ल्ड में अरेंज हैं। स्टेमन्स की अगर हम बात करें तो स्टेमन्स यहाँ पर सिक्स हैं, Tetradynamous condition है। फोर स्टेमन्स अंदर की तरफ हैं जो कि बड़े हैं और दो स्टेमन्स बाहर की तरफ हैं जो कि छोटे हैं। और सेंटर में आपको बाइलॉक्यूलर सिनकार्पस सुपीरियर ओवरी देखने को मिल रही है जो कि बाइलॉक्यूलर हो गई है एक फॉल्स सेप्टम की वजह से जिसका नाम है Replum. सो सेंटर में आप जो ये लाइन देख रहे हैं सेंटर में वो Replum है, फॉल्स सेप्टम, जो कि कैरेक्टरिस्टिक फीचर है Cruciferae फैमिली का। अब ये जो फ्लावरिंग ट्विग है ये है Iberis amara यानी कि कैंडी टफ्ट की। जैसा कि हमने आपको बताया था कि आपको ब्रासिका के केस में रेसमोज या Raceme इन्फ्लोरोसेंस देखने को मिलेगा, यहाँ पर आपको इन्फ्लोरोसेंस देखने को मिलेगा कॉरिम्ब इन्फ्लोरोसेंस। इसके अलावा हमने आपको बताया था कि Brassicaceae में एक्टिनोमॉर्फिक फ्लावर प्रेजेंट है, बट Iberis amara इसका एक एक्सेप्शन है क्योंकि यहाँ पर जो पेटल होता है, दो जो यहाँ पे पेटल हैं वो बड़े हो जाते हैं जिसकी वजह से फ्लावर यहाँ पर जाइगोमॉर्फिक कंडीशन में आपको देखने को मिलेगा। सो ये एक यहाँ पर एक्सेप्शनल केस है कि आपको Iberis amara के केस में जाइगोमॉर्फिक फ्लावर देखने को मिलेगा। अब हम बात करते हैं फैमिली की इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस की, यानी कि इसके जो मेंबर्स हैं वो इकोनॉमिकली किस तरीके से यूजफुल हैं। सो, सबसे पहले हम बात करते हैं Brassica campestris वेराइटी डाइकोटोमा की, जिसे हम काली सरसों के नाम से भी जानते हैं। इसके जो सीड्स हैं उससे जो ऑयल ऑब्टेन किया जाता है वो कुकिंग पर्पस में यूज़ होता है और जो ऑयल केक बचता है उसका यूज़ कैटल फीड में होता है।
इसके अलावा हम बात करते हैं ब्रासिका एल्बा की, जो कि सफ़ेद राई है। इसकी यंग लीव्स और शूट्स को एज वेजिटेबल यूज़ किया जाता है। Brassica nigra जो कि काली राई है, इसकी सीड्स को एज स्पाइस यूज़ किया जाता है। Brassica ओलेरेसिया वेराइटी कैपिटाटा, जिसे हम बंद गोभी या कैबेज के नाम से जानते हैं। अब हम बात करते हैं Capsella bursa pestoris की, जिसे हम शेफर्ड्स पर्स के नाम से भी जानते हैं। ये बहुत ज़्यादा कॉमन वीड है जिसकी बहुत ज़्यादा मेडिसिनल वैल्यू है। नेक्स्ट हमारा है Iberis amara, जिसे हम कैंडी टफ्ट के नाम से जानते हैं, जिसमें अभी हमने डिस्कस किया कि उसमें जाइगोमॉर्फिक फ्लावर प्रेजेंट होता है, कॉरिम्ब इन्फ्लोरेसेंस प्रेजेंट होती है। सो, ये बहुत ज़्यादा कॉमन ऑर्नामेंटल हर्ब है और इसके सीड्स का यूज़ अस्थमा और ब्रोंकाइटिस के ट्रीटमेंट में किया जाता है। इसके अलावा Raphanus sativus जो कि आपका मूली है। इसके अलावा Brassica ओलोरेसिया की वेराइटीज़ हैं यहाँ पर, जैसा कि अभी हमने देखा Brassica ओलोरेसिया वेराइटी कैपिटाटा जो कि था कैबेज या बंद गोभी। इसके अलावा Brassica ओलोरेसिया वेराइटी बॉट्रिटिस, ये आपका है कॉलीफ्लावर। Brassica ओलेरेसिया वेराइटी गोंगलोट्स जो कि आपका है नोल खोल। इसके अलावा Brassica campestris वेराइटी सरसों। अब हम बात करते हैं एक इंपॉर्टेंट टॉपिक की जो कि है Sinigrin. ये एक तरीके का केमिकल है जिससे रिलेटेड क्वेश्चन अभी पीजीटी 2021 में पूछा गया था। सो Sinigrin एक तरीके का ग्लूकोसिनोलेट है जो कि Brassicaceae फैमिली का है। उन्होंने यही क्वेश्चन पूछा था कि Sinigrin कौन सी फैमिली को बिलोंग करता है। सो Sinigrin एक ग्लूकोसिनोलेट है जो कि Brassicaceae फैमिली का मेंबर है। ये ज़्यादातर ब्रोकली या ब्लैक मस्टर्ड में पाया जाता है जिसे हम Brassica nigra के नाम से जानते हैं। सो, होता क्या है, जब भी सीड्स, ब्लैक मस्टर्ड के सीड्स को क्रश किया जाता है, सो उसमें जो Sinigrin प्रेजेंट होता है वो डिग्रेड हो जाता है एलाइल आइसोथायोसाइनेट में, जिसकी वजह से मस्टर्ड ऑयल में एक तरीके की pungent टेस्ट आता है। सो, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट केमिकल है, ये क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है, इसलिए आप इसको ध्यान रखिएगा। अब हम बात करते हैं ओवरऑल समरी की। अभी तक हमने ओवरऑल क्या डिस्कस किया है उसी को हम समराइज्ड फॉर्म में डिस्कस कर लेते हैं। सो, सबसे पहले हमने डिस्कस किया था लीफ शेप। Cruciferae में जो लीफ शेप होता है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Lyrate लीफ शेप यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। इसके अलावा फ्लावर की अगर हम बात करें तो फ्लावर में आपको फोर सेपल्स देखने को मिले थे जो कि दो वर्ल्स में अरेंज थे। फोर पेटल्स देखने को मिले थे जो कि एक सिंगल वर्ल में अरेंज था। इसके अलावा सिक्स स्टेमन्स प्रेजेंट थे जिसमें से दो स्टेमन थे वो बाहर की तरफ थे और चार स्टेमन थे वो अंदर की तरफ थे। Tetradynamous condition थी। इसके अलावा करोला का जो शेप है Cruciform corolla वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Ovary with a false septum, replum की हमने बात की।
और फ्रूट यहाँ पर सिलिकुआ या सिलिकुला के नाम से जाना जाता है। सो, अगर हम पॉइंट्स की बात करें तो ये इतने इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जिन पर आपको फोकस करना है जब भी आप फैमिली Brassicaceae या Cruciferae के बारे में स्टडी करेंगे। सो, आज के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो चैनल को SCRIBE ज़रूर करिए, इस वीडियो को शेयर ज़रूर करिए। Thank you so much.